हेलो बच्चों, I am Pulkit Sharma, your physics mentor. आज हम Motion in a Straight Line का पार्ट 5, जिसका नाम है इक्वेशन ऑफ मोशन, उसके बारे में चर्चा करेंगे। इक्वेशन ऑफ मोशन शायद आपने 9th और 10th में पढ़ी होगी, याद नहीं होगी इसलिए शायद लगाया है। उसको हम वापस रिकॉल करेंगे और एक इक्वेशन और ऐड करी है जो NEET की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंस रखती है और उसके क्वेश्चंस कैसे आएंगे और NEET के कितने क्वेश्चन आए हुए हैं उसके बारे में भी चर्चा जरूर करेंगे। इस लेक्चर में हमने थ्योरी का पार्ट बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, सारा जो काम रहेगा वो रहेगा न्यूमेरिकल पोर्शन, और इसमें NEET में धमाधम न्यूमेरिकल इसमें पूछे जाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा इक्वेशन ऑफ मोशन। दो तीन लाइनें बताएंगे, उसके बाद इक्वेशन ऑफ मोशन की कुछ समीकरणें हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे और न्यूमेरिकल करना स्टार्ट करेंगे। कॉपी पेन निकाल लीजिए, पानी की बोतल पास में रखिए, काम लंबा चलेगा, वीडियो लंबा होगा। और इस लेक्चर के बाद इक्वेशन ऑफ मोशन की कोई भी अगर आपके पास थ्योरी टाइप में चाहे न्यूमेरिकल में किसी प्रकार का भी न्यूमेरिकल आएगा वो आप फोड़ दोगे, ये अपनी गारंटी है, हमारी गारंटी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा जो पार्ट है इक्वेशन ऑफ मोशन। अगर चर्चाओं को सीधा लेना चाहें तो बता देते हैं, जो इक्वेशन ऑफ मोशन की बात करते हैं आर वैलिड व्हेन एक्सेलरेशन क्या होता है, कांस्टेंट की बात करता है, मतलब ए की बात क्या करेगी, कांस्टेंट की बात करता है। फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास दी है v equals to u plus a t, s equals to u t plus half a t square, v square equals to u square plus two a s, या u को इधर लेके आए तो v square minus u square equals to two a s. Last वाली इक्वेशन के लिए चर्चा दो मिनट रोक के रखिए, हम बताते हैं। V जो होता है उसको हम बोलते हैं फाइनल, और फाइनल मतलब क्या, वेलोसिटी। U जो होता है उसको बोलते हैं इनिशियल, इनिशियल वेलोसिटी। S जो होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट, और A क्या होता है, एक्सेलरेशन। हाफ क्या होता है, हाफ ही होता है। क्लियर है चर्चा? चलो अब इसमें जो काम आने वाली चीजें हैं वो चीजें हमारे पास यही हैं। V U S A, half तो पता ही है, उसमें वैल्यू क्या रखेंगे। T क्या होता है, टाइम होता है, T भी लिख लीजिए। बाकी वैसे इससे आप बिल्कुल तरीके से वाकिफ होंगे, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगी। क्लियर है चर्चा? अच्छा, अब हम बोलते हैं जो एस एंथ की बात कर रहे हो U plus a by two twice of n minus one. N actually क्या होता है, n वे सेकंड की बात करते हैं, तीसरे सेकंड की बात करो, चौथे सेकंड की बात करो, इस टाइप के न्यूमेरिकल में हम इस इक्वेशन को यूज करते हैं। क्लियर है? अच्छा, इन तीनों का जो डेरिवेशन है वो आपको नहीं बताया जाएगा, नीट में आपका डेरिवेशन नहीं पूछा जाएगा। और जो चौथा है इसका डेरिवेशन जरूर बताएंगे, क्योंकि इन तीनों का जो लास्ट वाली जो फर्स्ट सेकंड थर्ड है इनका डेरिवेशन आप भली भांति नाइन टेंथ में पढ़ते ही हो, इलेवंथ में आपको फोर्थ वाला जो नया आता है इस पार्ट का डेरिवेशन आपको दिखा दिया जाएगा कैसे होता है। साथ बनाए रखें। डेरिवेशन का मतलब ये है कि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपका क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट ही ले लेते हैं, आओ जी डेरिवेशन देखते हैं इसका क्या है। आइए, v क्या होता है, v होता है ds upon dt होता है। आओ जरा देखते हैं फिर कैसे होता है। V dt equals to क्या आ जाएगा, ds आ जाएगा। इस टर्म को थोड़ा याद भी रखिए, ये ऐसे लिख दो ds बराबर में v dt, <clears throat> क्या आएगा, v dt। अब मेरे साथ बनाई रखिए और काम बनना स्टार्ट होना हो जाएगा। When time क्या है, n second. जब टाइम क्या है, n second. हमने माना जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड है वो है एस एन, ठीक है। अब n से कम सेकंड लेंगे तो क्या बोलेंगे, when time then distance travelled S N minus one. काहे ऐसे लिख रहे हो, हटाओ जरा फिर ये लो। अब ठीक है, चर्चाएं बराबर है। चलो अब मैंने क्या बोला, जब n में सेकंड की बात कर रहा हूं तब डिस्टेंस कितनी कवर की, एस एन, और n minus one में एस एन माइनस वन। अच्छा, हमारे को पता है कि कभी भी जो काम करते हैं वो हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन के साथ बात करते हैं। हमने क्या बोला, ये बात करते हैं, हमने दोनों साइड क्या कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया। हम देखेंगे ना कि कितना इसने डिस्टेंस कवर की है एन सेकंड के लिए, एन माइनस वन सेकंड के लिए, है ना। तो आओ यहाँ पे ds है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टाइम के लिखोगे या डिस्टेंस का लिखोगे? नॉर्मल सी बात है, डिस्टेंस की बात लिखोगे। इससे तो वाकिफ हो चुके हैं हम। चेक करो, v dt ds, ठीक है। आओ ds का क्या हो जाएगा, s हो जाएगा। कहां से कहां तक, s minus N से एस एन तक। आओ आगे। अच्छा एक चीज बताओ, v equals to क्या होता है, u plus A T. ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया क्योंकि इक्वेशन में क्या है, इनिशियल वेलोसिटी की बात हो रही है। तो हमने लिखा v equals to U plus A T D T. आओ upper limit S N minus S N minus one. दो मिनट का समय दीजिए, ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद इक्वेशन बिल्कुल दिमाग में रट जाएगी। अच्छा, मल्टीप्लाई करो यू डी टी का डी टी के साथ, क्या आएगा? U T U D T N minus one से कहां तक? एन तक, प्लस एन माइनस वन से एन तक ए टी डी टी। इसको लिख देता हूं एस एंथ, ये लिखो, बाहर ले आओ, डी टी का क्या आएगा बेटा? टी आएगा, एन एन से N minus one, upper limit put करो, ए बार आया, टी का बेटा क्या होगा? टी स्क्वायर अपॉन टू होगा, कहां से कहां तक? एन से एन माइनस वन तक। आओ ऊपर, चर्चाएं तेज हैं, कोई बात नहीं, आप इसको सीख जाएंगे। यू, ये क्या है बकार सा लिखते हो, आओ U N minus N minus one, upper limit minus lower limit, इससे वाकिफ हो। आओ जरा, ए दो निकाला बार, टी स्क्वायर का मतलब क्या हो गया? टी स्क्वायर का मतलब टी स्क्वायर ही होता है, इसको हटाओ थोड़ा सा, हाँ, टी स्क्वायर का मतलब N square minus lower limit N minus one का होल स्क्वायर। एस एंथ क्या होता है? You bracket खोलो, माइनस अंदर भेजोगे ये बन जाएगा खचक खचक, plus A by two N square minus. अब देखो मैं सीधा माइनस स्क्वायर खोल के माइनस अंदर भेज रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं होएगी, माइनस वाला प्लस हो जाएगा, मतलब एन का square minus plus one minus one plus two N. यहां तक दिक्कत है क्या कोई बताओ? ये देखो ना, इसका तो यही खुलेगा ना बेटा, एन माइनस वन का होल स्क्वायर क्या आएगा? N square plus one minus two N, minus अंदर भेजोगे तो क्या होगा? Minus N square minus one plus two N, minus minus क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। चल पड़ा रहने दो, वाकिफ रहोगे चीजों से। ऊपर करो, पड़ा क्या रहने दो, ऊपर चला गया वो तो, चलो कोई बात नहीं। एस एंथ की बात करोगे क्या आएगा? U plus A by two, खचक खचक कटा, two N minus one, check करो जरा, चेक करो जरा, U plus A by two, two N minus one, U plus A by two, two N minus one. कहाँ दिक्कत आ रही है? सिर्फ और सिर्फ मेरे को लगता नहीं पांच मिनट से ऊपर टाइम लगा होगा। आइए D S equals to V D T आ गया। जब डिस्टेंस हमने कवर की एस एन माइनस वन, तब टाइम क्या था? एन माइनस वन। जब डिस्टेंस कवर की एस एन, तब टाइम क्या था? एन था। ठीक है, लिमिट्स को पुट किया, लिमिट्स को पुट करने के बाद हमें वैल्यू, हमारी वैल्यू आई U plus A T D T में U D T A T D T, T square upon two, upper limit minus lower limit, upper limit minus lower limit, N से एन कट गया, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कट गया, वैल्यू आ गई हमारे पास इक्वेशन की। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट बताने के लिए बताया गया और इसे में कोई भी ऐसा नहीं था कि आपको याद करने की आवश्यकता है, बस चीजें थोड़ी सी रिमेम्बर रहनी चाहिए कि चीजें हुई कैसी हैं, तब काम बढ़ना स्टार्ट होता है। सेम बात की है इसने भी, देखिए जरा, S N D S N U A plus A T, ये आ गया A plus T, S N minus S N minus one किया और टी स्क्वायर अपॉन टू किया, उसके बाद value U A by two twice N square minus N, ये इससे माइनस खर्चा करके कट गया, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और ये वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? ये आपको बता दिया है, बारी बारी डिस्कस करने का मतलब नहीं है। Where S nth equals to क्या आएगा, S N minus S N minus one बराबर में distance travelled in nth second, इसको ध्यान रखना जी, टी एच जो लगाया हुआ है, इससे आपको कई काम बढ़वाऊंगा देना अभी, और आप बिल्कुल रूबरू हो जाएंगे क्वेश्चनों से कैसे करते हैं। आओ जी चांद सितारे पढ़ने स्टार्ट करते हैं। क्या बोला गया है? बोला गया है, बोला क्या गया? कुछ बोला नहीं क्या अभी? अच्छा नहीं बोला, अब बोलते हैं। आओ जरा, Identification of equation of motion, क्या आइडेंटिफाई करना चाह रहे हो? आओ जरा, अगर t आपको मिलता है और v find करना है तो इक्वेशन कौन सी यूज करोगे? V equals to U plus A T. अगर मान लो आपको बोला जाए कोई चीज है वो रेस्ट से चली है, तो रेस्ट का मतलब क्या हो गया, u क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा, और आपको v find करना है तो u plus A T लगाओगे। A तो क्वांटिटी एक चीज तो गिवन होगी ना आपको, तो अगर वो गिवन होगी a की वैल्यू रखो और t की वैल्यू रखो और आंसर निकालो, क्योंकि t हमारे क्या है, गिवन है। चलो अगला देखते हैं, अगर t given है और s find करना है, s बराबर में क्या है, ut plus half A T square. अभी g की वैल्यू मत करो, अभी कई बच्चों ने मोशन अंडर ग्रेविटी अगर मान लो पढ़ लिया हो तो अभी g मत लगा देना, अभी आगे की बात करेंगे। अगर s given हो और ये निकालना हो तो क्या होगा, v square equals to U square plus two A S, ये याद रखना जी आप, चाहे वो याद रख लो, मेरे को ये तरीके से याद है तो मैं ऐसे लिखता हूँ। और क्या लिखा है, all the equations of motion can be used in two D motion but in the vector form. Two D motion की बात कर रहा है और वेक्टर फॉर्म की बात कर रहा है। वेक्टर फॉर्म आपका थर्ड चैप्टर फोर्थ चैप्टर जो है मोशन इन ए प्लेन जो है उसके बारे में पूरा वेक्टर और स्केलर पूरे चर्चा, प्रोडक्ट, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन सब आ जाएगा। ठीक है, ओके क्लियर है, स्टार्ट करें। चलो एग्जाम्पल नंबर पहला क्या बोलना चाह रहा है, ए जेट प्लेन, लो भाई पहले ही प्लेन बनाएंगे तुम्हारे को, आओ जरा। स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट, जो जो गिवन है लिखते जाओ। U बराबर में गिवन है जीरो, रेस्ट का मतलब, विद एन एक्सेलरेशन, a की वैल्यू कितनी गिवन है बेटा, a की वैल्यू गिवन है थ्री मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है, वैल्यू आगे नहीं लिखते। Makes a run of 35 second, t की वैल्यू कितनी गिवन है बेटा, three second. Before taking off what is the minimum length of the runway and what is the velocity of the jet as the take off. Length का मतलब किसी भी डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस की बात करना चाह रहा है। आओ जरा, s बराबर में ut plus half A T square.
आओ एस वैल्यू फाइंड करनी है बेटा, you zero है, टी मल्टीप्लाई करो, हाफ का हाफ लगाओ, ए की वैल्यू कितनी गिवन है बेटा, थ्री गिवन है, टी की वैल्यू कितनी गिवन है, थर्टी फाइव सेकेंड। यहाँ कितना लिखा है मैंने, गजब हो गजब हो बेटा, थर्टी फाइव सेकेंड है तो थर्टी फाइव ही आएगा ना। आओ जरा ऊपर आओ, ऊपर आओ, थर्टी फाइव इंटू थर्टी फाइव, तो एस बराबर में क्या आएगा, one by two into three into thirty five into thirty five. अब चेक कर लेंगे कितना आएगा आंसर इसका। ये तो आगे इसकी डिस्टेंस या लेंथ जो भी बोलना चाह रहे हो। सेकंड क्या पूछ रहा है, उसकी वेलोसिटी भी फाइंड करो। अब बिल्कुल सिंपल चीज है, वेलोसिटी कैसे फाइंड कर सकते हो, v equals to u plus A T. आओ सेकंड चेक करते हैं, सेकंड क्या आएगा, v equals to क्या आएगा बेटा, सेकंड लिखते हैं यहाँ पे, v equals to u plus A T. U खचक करके काटो क्योंकि जीरो गिवन है। अच्छा a कितना है बेटा, a a a किधर है, a बुलाओ इसको, a को, a है तीन, थ्री इंटू टी कितना है बेटा, थर्टी फाइव, वन जीरो फाइव, ये आएगा ना, पाँच पंद्रह तीन, हाँ ठीक है। वेलोसिटी one zero five metre पर सेकेंड। लो खचक करके आंसर निकालो, चार नंबर लेके आगे बढ़ो। क्या बोला गया है, क्वेश्चन को वापस पढ़ते हैं। क्वेश्चन को जितनी बार पढ़ोगे क्वेश्चन उतनी बार क्लियर होना स्टार्ट होगा, नहीं तो काम बनना खराब हो सकता है। लो क्वेश्चन बिल्कुल सामने है, एक जेट प्लेन है, स्टार्ट करता है रेस्ट से, एक्सेलरेशन की वैल्यू है थ्री मीटर पर सेकंड स्क्वायर। जो जो चीजें गिवन होती हैं उन चीजों को लिखो और आगे बढ़ो और फॉर्मूले में पुट करो, काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। चलो आगे क्या बोला है, makes a run of four thirty five second before taking off, what is the minimum length of the runway and what is the velocity. दो चीजें पूछी हैं। फर्स्ट चीज हमने फाइंड कर ली, लेंथ का मतलब किसी डिस्टेंस की बात कर रहा है या डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा है। स्ट्रेट लाइन की बात करेगा तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में बात तो एक ही करेगा ना, अगर मुड़ेगा तोड़ेगा तब हम बात कुछ और करेंगे। स्ट्रेट लाइन में है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर बैक साइड आता है तो हम उसकी डिस्प्लेसमेंट को कम ज्यादा करेंगे, वो सिंपल सी चीज है। और मोस्ट प्रोबेबली ऐसा कुछ क्वेश्चन आता नहीं, हर बार आपसे स्ट्रेट लाइन में ही बात करना स्टार्ट करता है नीट में देखा जाए तो। अच्छा इसका मल्टीप्लिकेशन कितना आएगा, कितना आता है इसका, अठारह सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, कितना आ रहा है, चक्कर आ रहे हैं इसको, अठारह सौ सैंतीस पॉइंट पाँच। तो हमारा जो इसका आंसर होगा वो कितना होगा, one three eight seven point five. गजब, ठीक है, ये हमारा आंसर। आंसर नहीं बोलेंगे इसको, इसको मीटर लिखो रे, मीटर में दिया है तो मीटर लिखो, सेंटीमीटर में दिया है सेंटीमीटर लिखो। हमने गोला लगा दिया, आपकी इच्छा है जो लिखना है लिख लो। क्लियर है चर्चा? चलो आओ, हमने निकाल लिया वेलोसिटी भी और इसकी लेंथ भी सेम आई है, मीटर में लिखा हुआ है, और हमारा 105 क्या है आंसर आया दूसरे वाला। क्लियर है चर्चा? मेरे को लगता नहीं किसी प्रकार की दिक्कत होगी। चलो आओ, इलेक्ट्रॉन में पहुंच गए, प्लस टू में पहुंच गए क्या? अभी कहां पहुंचे हैं प्लस टू में, प्लस वन में ही आओ। एक electron travelling with speed of, ओहो आओ, मतलब u का वैल्यू कितना गिवन है, five into ten raise to power three. मैं इसके आगे यूनिट नहीं लिख रहा, किसी पे भी लिखता। Passes through an electric field with an acceleration of, ये दिया है। ए की वैल्यू कितनी गिवन है बेटा, टेन रेज टू पावर ट्वेल्व। अच्छा आओ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, how long will it take for electron to double its speed. मतलब फाइनल वेलोसिटी की बात करना चाह रहा है। फाइनल वेलोसिटी में क्या करना है, उसको डबल कर दो, खचक इतना कहां से करोगे, जो हमें मिली है, क्या मिली है, जो हमारी u की वैल्यू मिली है, तो दस की पावर थ्री, ठीक है। और क्या मिलेगा, कैटरीना का थोड़ी मिलेगी। आओ जरा टेन एस टू पावर फोर हो गया। हमारे पास क्या क्या मिल चुका है, u आ गया, v आ गया, a आ गया। अच्छा पूछा क्या गया है, how long will it take for, मतलब मोटी मोटी बात बोले, हमारे पास v भी है, u भी है, a भी है, तो हमें t निकालना है। हाउ लॉन्ग का मतलब टाइम के लिए पूछ रहा है। How u plus A T आ गया, तो अगर हम v minus u upon a करेंगे तो शायद हमें आओ आंसर तो मिल ही जाएगा, और कुछ मिले ना मिले। चलो v की वैल्यू बेटा बोलो कितना है, टेन रेज टू पावर फोर है, माइनस u की वैल्यू बेटा कितनी है, अरे इसको भी ऊपर कर दिया, आओ five into ten raise to power three है, five into ten raise to power three है, आराम से लिखो। और a की वैल्यू कितनी है, गलत नहीं लिखोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, दस की पावर बारह। लो t निकाल सकते हो, अभी अभी भी दुविधा है, आओ ऊपर, कई बच्चों की आवाज आ रही है सर दुविधा है, इसमें निकालो ten raise to power three common, कि पीछे कितना रह जाएगा, दस माइनस पांच अपॉन में दस की पावर बारह, टी खचक, दस में से पांच के कितना आएगा, पांच ही आएगा, और दस की पावर कितना आएगा, तीन आएगा, नीचे कितना पड़ा है, बारह पड़ा है, ऊपर जाके पलटी मार के प्लस या माइनस, माइनस, तो माइनस का नो, टाइम के आगे क्या लगाते हैं, सेकंड हमारा आंसर है। दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा है, दूसरा पूछा है what will be the distance covered by electron in this time, in this time, in this time, समझ आ गई। तो डिस्टेंस s बराबर में ut plus half A T square, खत्म। चलो अगले में देखें, हमारा आंसर आया five into ten to power nine, और इसका कितना आ रहा है, इसका भी तो सेम आ रहा है ना, मतलब हमारी कॉपी कर रहा है। चलो आओ अगला चेक करते हैं। अच्छा ये क्यों निकाल रहे हो, चलो देख लो आप, कोई नहीं। S बराबर में आओ, क्लिक नहीं हुआ। UT plus half A T square. अब u की वैल्यू बोलना स्टार्ट कीजिए जी। U की वैल्यू कितनी गिवन थी? 5 into ten raise to power three. उधर नहीं देखना, इसकी कितनी थी, t की कितनी गिवन थी बेटा? 5 into ten raise to power nine plus one by two. A की वैल्यू टेन रेज टू पावर कितनी है बेटा? A की वैल्यू 12 है, गलत मत लिखना। अच्छा, t की वैल्यू कितनी है? 5 into ten raise to power nine. अच्छा इसको सीधा लिख दूं? अच्छा नहीं लिखते लिखते ऐसी तुम बोलोगे सर जल्दबाजी कर रहे हैं, फिर हमारे को परेशानी हो जाएगी। ठीक है, आओ करो। 25 कितना रह जाएगा बेटा? माइनस का 6। काट पीट करोगे? अभी नहीं करोगे। One by two ten raise to power twelve into twenty five into minus eighteen. इसको लगाओ ऐसे लाइन, लाइन मार दो। आओ 25 into ten raise to power minus six plus खचक खचक कितना आएगा? साढ़े बारह। यहां से हटाएगा थोड़ा सा, हाँ साढ़े बारह आ जाएगा, समझ जाना इसको, ठीक है। इसको थोड़ा ऊपर कर रहे हैं, आइए। अच्छा कितना रह जाएगा? Ten raise to power minus six into साढ़े बारह। कॉमन कुछ आ रहा है, ten raise to power minus six common आ रहा है, ट्वेंटी फाइव प्लस साढ़े बारह कितना आएगा बेटा? थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आएगा ना, पाँच सात, हाँ ten raise to power minus six. मेरे हिसाब से मेरी जो डिस्टेंस आ रही है या जो भी आ रहा है वो ये आ रही है। अच्छा इसको एक फॉर्म और लिख सकते हैं, three point seven five into ten raise to power minus five metre. Yes this is metre, in metre. Clear है चर्चा? क्लियर है चर्चा? ओ yes, copy copy sir, copy sir. Clear है बच्चों? एक परसेंट की भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन में इतना चिल्ला चिल्ला कर बोल रहा है, अरे यहां कहां बोल रहा है? हाँ यहां बोल रहा है, हाँ साफ साफ बोला जा रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन है विद स्पीड कितनी है five into ten to power three metre per second, passes through an electric field with an acceleration of ten to power twelve. First question पूछा गया है how long will it take for the electron for double its speed. Second पूछा गया what will be the distance covered by. अब तो वाकिफ हो रहे हो डिस्टेंस के लिए, टाइम के लिए। अगर तीन क्वांटिटी आपको मिलती हैं और चौथी क्वांटिटी आपको फाइंड करनी होती है, मेरे हिसाब से आपको ये नॉलेज हो चुका होगा कि किस तरह से फाइंड करनी है और कैसे फाइंड करनी है। आओ जरा एग्जाम्पल नंबर थ्री क्या बोल रहा है, आइए। A driver takes point twenty second to apply the brakes after he sees a need for it.
This is called the reaction time of the driver if he is driving car at a speed of 54 kilometer per hour. सबसे पहले चर्चा में ये 54 किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज कीजिए, 5/18। अभी छत्तीस सौ बहत्तर सौ जैसे आप करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपका मेथड है, पर इस मेथड से बहुत आसान होने वाला है। उसको काटोगे पीटोगे वापस 5/18 ही आएगा। 15 मीटर पर सेकंड की बात कर रहा है जी, इसको चेंज किया तो। And the brakes cause a deceleration of six, six metre per second square, मतलब ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, 6। Find the distance travelled by the car after he sees the need to put the brakes. अब एक छोटी सी चर्चा बता दूं, जब भी ब्रेक्स की बात होगी गाड़ी स्टॉप हो जाएगी, v की वैल्यू 0, चर्चा खत्म। उसके बाद अगर आपने ब्रेक्स लगाई है, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि आपने बॉडी को डी एक्सेलरेट कर दिया, बॉडी कार कुछ भी है जो डी एक्सेलरेट कर दिया, तो इसमें तो साफ साफ बोला गया है reaction of time of the driver driving car speed 54 करता है and the brakes cause deceleration. कहां दिक्कत आ रही है? अब गिवन क्या क्या है उस चर्चाओं को देखते जाएंगे और काम करते जाएंगे। उसके बाद जो जो वैल्यू गिवन है, अब सबसे पहले हम बोलते हैं पॉइंट ट्वेंटी सेकंड के लिए निपटो। स्पीड होती है हमारी, स्पीड होती है हमारी डिस्टेंस अपॉन टाइम, हाँ या ना? बिल्कुल सही बात है। एस इंटू टी क्या हो जाएगा? डिस्टेंस हो जाएगा। स्पीड क्या है? 15 मीटर पर सेकंड, टाइम कितना गया है? पॉइंट ट्वेंटी सेकंड, ये डिस्टेंस आ जाएगी जब उसने ब्रेक लगाई। कितना आएगा बेटा? 3। ऐसे कैसे लिख रहे हो, हटाओ, हाँ लिखो कितना आएगा? 3 मीटर, ये क्या आ जाएगा आपका? डिस्टेंस आ जाएगा। अब ऐसे ही लिखो तुम तो, इसको हटा दो, ठीक है। डिस्टेंस कितना? अब एक चीज समझो, कभी भी आप ब्रेक लगाते हो, आपकी ब्रेक से एबीएस हो चाहे कुछ हो, आपकी गाड़ी थोड़ा सा स्किड करती है या थोड़ा सा आगे जाती है, मानते हो? मानना पड़ेगा। अब बोला गया है क्वेश्चन में साफ साफ कि हमें एक्सेलरेशन की वैल्यू गिवन है, सब v की वैल्यू ब्रेक लगाते तो जीरो होगी, u की वैल्यू कितनी होगी? 15 होगी। तो क्या करोगे? फॉर्मूला लगाओगे, पहले इसको ऊपर करोगे, या तो इसको याद रखो कितना है, 3 मीटर डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, इसमें क्या बोला है? 3 मीटर की बात कर रहा है। तो आप क्या करोगे, v square equals to u square plus two A S.
ठीक है, v क्या होगा बेटा, v ब्रेक लगा दी जीरो हो जाएगा, u क्या होगा पंद्रह होगा, और a क्या होगा माइनस का, माइनस का सिक्स। क्यों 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 सिक्स माइनस का क्यों? क्योंकि उसने ब्रेक लगा दी, तो डी एक्सेलरेशन की बात कर रहा है, और नेगेटिव एक्सेलरेशन के लिए हम क्या लगाते हैं, माइनस लगाते हैं। इसको लिखो जीरो का स्क्वायर, इसको रखो पंद्रह का स्क्वायर, इसको रखो माइनस टू, एक प्लस लगाओ, एक माइनस बाद में कर लेंगे चेंज, एस हमें फाइंड करना है। क्लियर है? फर्स्ट की बात करो पहले, ठीक है, दो कारें थोड़ी हैं, एक ही कार है कि दो हैं, चल देख लेंगे वो तो, ठीक है। यहां आके पंद्रह का स्क्वायर आ जाएगा, इक्वल्स टू क्या आएगा बारह एस, तो एस बराबर में क्या आ जाएगा पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस अपॉन में बारह, ठीक है। तो क्या आएगा एस दो सौ पच्चीस अपॉन बारह कितना आएगा अठारह पॉइंट पिचहत्तर। अच्छा, ये हमारी डिस्टेंस की वैल्यू आ गई। पहले कितनी कवर की थी अठारह पॉइंट पिचहत्तर प्लस थ्री, तो इसको हम क्या बोलेंगे टोटल डिस्टेंस। लिखोगे एस वन एस टू ऐसे लिख लो या एस लिख लो, कहां दिक्कत आ रही है। ये कितना हो जाएगा बेटा इक्कीस पॉइंट पिचहत्तर metre. Total distance travelled three metre इक्कीस पॉइंट पिचहत्तर, टोटल जोड़ने पर आया ना अठारह पॉइंट पिचहत्तर के साथ। हमारा आंसर क्या था दो सौ पच्चीस अपॉइंट बारह ही तो आया था, इसका क्या है दो सौ पच्चीस अपॉइंट बारह है। कहां दिक्कत आ रही है, कहां दिक्कत आ रही है? यहां देखो इसको माइनस का हो गया, ये माइनस का पहले था, खचक प्लस हो गया, ठीक है। आओ निंजा नहीं बनना, आ जाओ, आ लो इक्कीस पॉइंट पचहत्तर आ गया। अगला क्वेश्चन चेक करते हैं। आओ, on a foggy day two drivers spot each other when they are just eighty kilo eighty meters sorry apart. They are traveling at 72 kilometer per hour, 60 kilometer per hour respectively. Both of them applied brakes retarding their cars at the rate of 5 meter per second square. Determine where they avert collision or not. भिड़ेंगे या नहीं? अगर एक बात बताओ, 80 मीटर से ज्यादा कुछ आएगा तो श्योर है कॉलिजन हो जाएगा, अगर कम आया तो कॉलिजन नहीं होगा। तो हमने क्या बोला कि फर्स्ट जो ट्रेवल कर रहा है 72 किलोमीटर पर आवर की बात कर रहा है। सबसे पहले इसकी चर्चा को हटाओ, इसके दुख तकलीफ हटाओ। ये कितना आएगा 20 मीटर पर सेकंड, मतलब फर्स्ट के लिए बात कर रहे हैं। और सेकंड वाला है 60 मीटर किलोमीटर सॉरी, इसको भी करो 30 9, 50 अपॉन कितना आएगा, 3 आएगा, 3 से काट दिया बाद में, 50 अपॉन कितना आ रहा है, 3 आ रहा है। बोथ ऑफ अप्लाइड ब्रेक्स, समझ आई बात, अप्लाइड ब्रेक करेगा तो वी को क्या कर दोगे, जीरो कर दोगे। Retarding their cars at the rate of 5 metre per second square, मतलब ए क्या होगा, माइनस। कहां दिक्कत आ रही है, determine whether they avert collision और नॉट। अगर दोनों डिस्टेंसेस के लिए वैल्यू 80 से ऊपर आती है तो कोलिजन पक्का है। आओ जरा, पहले के लिए 20, दूसरे के लिए 50/3, चेक करते हैं। ए ऐसे करो, v square equals to U square plus two A S. अच्छा ब्रेक लगा दी, लगा दी आपने भी। 50 कितना था, 20 था, 50 मतलब u कितना था, 2 a कितना था बेटा, a था हमारा 5, पर हमारा जो भाई है वो माइनस का आ जाएगा। ए फर्स्ट की बात कर रहे हैं, कोई बात नहीं। 400 यहां आके माइनस का, माइनस का कितना आएगा, 10, एस वन आ जाएगा, तो एस वन क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 40 की बात करेगा, मीटर पर सेकंड की बात करेगा या मीटर की बात करेगा, मीटर की बात करेगा, वेलोसिटी थोड़ी फाइंड कर रहे हैं। चलो आओ रे आओ, गजब बातें करते हो। अच्छा एस टू निकालना है तो सेकंड के लिए, सेकंड कार के लिए v square equals to U square plus two A S की बात करोगे, इसके लिए भी ब्रेक जीरो लगी हैं। यू की वैल्यू बेटा इसमें कितनी है, फिफ्टी अपॉन थ्री, मेरे हिसाब से तो यही है, मेरे हिसाब से तो कितनी है, फिफ्टी अपॉन थ्री है, तो प्लस टू ए की वैल्यू कितनी है बेटा, माइनस सिक्स है या माइनस फाइव है, माइनस फाइव है। एस टू निकालिए, ऊपर करिए। अच्छा फिफ्टी अपॉन थ्री मतलब पच्चीस सौ, पच्चीस सौ अपॉन नाइन। अब देखो मैंने इसको माइनस का, ये भी माइनस का प्लस हो जाए, सीधा कर लेते हैं, दस एस टू। अच्छा ऊपर करें थोड़ा सा और, ये कितना आएगा बेटा, पच्चीस सौ अपॉन में नब्बे, नाइन्टी मतलब एस टू, खचक खचक कितना आएगा, एस टू का वैल्यू आएगा अठारह, अठारह मतलब पाँच और सात, आ, कितना आएगा, सत्ताईस पॉइंट या छब्बीस पॉइंट कुछ आएगा, कितना आएगा, सत्ताईस पॉइंट अठहत्तर आएगा जी। पच्चीस सौ अपॉन नब्बे मतलब सत्ताईस पॉइंट अठहत्तर। क्वेश्चन पूरा हो चुका है, नहीं हुआ, अभी बताना है वो कॉलिजन करेंगे या नहीं करेंगे। तो एस इक्वल्स टू क्या आएगा, S one plus S two आएगा। पहले का वैल्यू क्या आया हमारा, पहले का वैल्यू आया है हमारा, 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 हमारा पहला वैल्यू आया है forty, forty, forty plus twenty seven point seven eight, और वैसे दिया कितना था, अस्सी, एड वेड करो सात, सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन एट, मतलब बच जाएंगे, मतलब बच जाएंगे sixty seven point seven eight. As this distance the less than initial distance 80 meter between the two cars, so the collision will be averted, टल जाएगा।
क्लियर है चर्चा? चर्चा बराबर है, कोई परेशानी दुविधा नहीं है। क्वेश्चन में आओ जी, शक्लें गलत नहीं बनानी ताकि काम बढ़ना सही स्टार्ट हो। आओ जरा, एक धुंध वाला मौसम था, दो कारें 80 मीटर अपार्ट पे थी और वो एक 72 से और एक 60 से मूव कर रही है respectively. Both of them applied by, दोनों ने ब्रेक लगा दी। The cars at the rate of 5 metre per second, मतलब रिटार्डिंग की वैल्यू जो है वो 5 मीटर पर सेकंड है। Determine whether they avert collision और नॉट, कॉलिजन होगा या नहीं होगा। अब इमेजिन करो आपके पास दो बाइक्स हैं तगड़े वाली, बीएमडब्ल्यू मान लो, अब धुंध हो रही है, अब 80 मीटर अपार्ट है, वैसे करके क्वेश्चन करोगे, आपने भी सामने वाले ने ब्रेक लगा दी, आपने भी ब्रेक लगा दी। अगर आप 80 मीटर से ज़्यादा, मतलब आपकी जो डिस्टेंस दोनों के 80 मीटर ज़्यादा होती फिर तो आप कोलाइड करते, पर उसकी डिस्टेंस इतना बीच में गैप आ गया तो आप कोलाइड कहाँ करोगे। आपका कितना है सतासठ पॉइंट अठहत्तर आया, तो आपका लगभग लगभग कितना सत्तर तीन तेरह पॉइंट कुछ मीटर का गैप रह जाएगा। चलो ठीक बात है, आप बोल रहे तो मानना पड़ेगा। हो गया। आओ अगला क्वेश्चन, चर्चाएं बराबर हैं। फिफ्थ क्वेश्चन चेक करते हैं। एक बॉडी है 12 metre in second second and 20 metre in fourth second, how much distance will be it cover in fourth second after 5 second, fourth second after 5 second. Question बड़ा ही सिंपल वे में पूछा गया है, पर आपको ध्यान रखना जी, इसमें साफ साफ बोला गया है फोर्थ फिफ्थ की बात कर रहा है, तो चर्चाएं बराबर होनी चाहिए। एक 12 मिनट में एक covers 12 metre sorry in second, second मतलब सेकंड सेकंड एंड 20 मीटर डिस्टेंस कवर करता है, फोर्थ सेकंड की बात करता है। चलो अब उसके बाद वैल्यू कुछ चेक कर लेंगे, काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। चलो एस एंथ बोलते हैं u plus a by two twice of n minus one. हटाओ लगाओ खचक। पहले के लिए क्या बोला गया है? पहले के लिए 12 मीटर बोला गया है। लगाओ लगाओ, ए, ए गिवन है बेटा, ए गिवन नहीं है। आओ खचक, 12 u plus three a by two, equation number लगाओ पहली। दूसरा क्या है, 20 मीटर की बात कर रहा है और 4 सेकंड की बात कर रहा है, मतलब फोर्थ सेकंड की बात कर रहा है। ए नहीं है हमारे पास तो हम कहां जाएं? आए यहां आए, हर चीज का इलाज है यहां। 5 मतलब भी एक स्टेप फालतू का बढ़ा दिया हमने। लो लो फर्स्ट इक्वेशन आई है हमारी, कितनी आई है इसकी, किसकी, u plus three by two बराबर बारह, u plus second क्या आई है, u plus seven a by two बारह। हमारी गलती के चार दूनी आठ माइनस एक, ओ यस सेवन, यहाँ कितना आएगा बेटा सेवन आएगा, तभी हम कहें फाइव कैसे आ रहा है। हटाओ, यहाँ कितनी लगाओगे सेवन ए बाई टू, यहाँ कितनी लगाओगे सेवन ए बाई टू। ठीक है चर्चा, मल्टीप्लाई सही करना, फोर दूनी एट होता है, मैंने सिक्स मान के कर लिया, चलो ठीक बात, कोई चक्कर वाली बात नहीं। आगे हम देखते हैं, अभी हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन से क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन से क्या करेंगे, वैल्यूज को फाइंड करेंगे, वैल्यूज को फाइंड करेंगे। कैसे करेंगे, आओ जरा दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, equation second minus equation first. चक, पहली क्या थी, सेकंड क्या थी, twenty minus twelve u plus seven a by two minus u minus three a by two. अब देख लो थ्री था ना, कहीं वापस गलत ना कर दें कुछ। हाँ, u plus three a by two, u plus seven a by two, खचक खचक, ये कितना आएगा बेटा, आठ आएगा। ये कितना आएगा, seven a minus three a upon में टू, ये आएगा सिक्सटीन, ये आएगा फोर ए, ए की वैल्यू आएगी हमारे पास फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब कहीं भी इच्छा है वहां पुट कर दो, u की वैल्यू भी आ जाएगी। कहाँ इच्छा है कहीं भी पुट कर दें। ए कितना आया, चार आया है, ए कितना आया है, चार आया है। चलो निकालते हैं, आओ ए की वैल्यू कितनी है बेटा, फोर है, इस वैल्यू में पुट कर देते हैं। आओ twenty equals to u plus seven into कितना है, फोर है अपॉन टू है, खचक खचक काटा दो आया, कितना आएगा, कितना आएगा फोर्टीन। तो u की वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स। U equals to क्या आएगा, six metre per second. Yes, check करते हैं कितनी आई है वैल्यू। ए की वैल्यू आ रही है चार और u की वैल्यू आ रही है, कहाँ रहा है, u की वैल्यू आ रही है छह मीटर पर सेकेंड। क्लियर है, हमारी कितनी आई है, छह ही तो आई है, कहाँ गलत कर रहे हैं हम। अच्छा, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, distance will it covers four second after five second, मतलब क्वेश्चन में साफ साफ बोला गया है distance covered four second after five second. तो S nine minus F S five करेंगे तो हमें डिस्टेंस का पता लग जाएगा। Distance S nine S five, fourth second की बात कर रहा है, U T plus half A T square लगाएं और अपना काम सफल हो जाएगा। यहां बता देते हैं, कैलकुलेशन ज्यादा हो जाएगी, टाइम ज्यादा लग जाएगा, आराम से बता देते हैं। यू कितना है बेटा, सिक्स निकाला है अभी दो मिनट पहले, ए कितना है, सॉरी टी कितना है, नाइन है, प्लस हाफ ए कितना है बेटा, चार है, और टी कितना है, नाइन है। अगर नहीं दुविधा आ रही है, ये देखो ये तो रहा यू और ये रहा ए, और टाइम आपको दिखा देते हैं, टाइम आपको दिखा देते हैं और यहीं दिखा देते हैं, वो कितना है, नाइन सेकंड की बात कर रहा है।
सेकंड में पांच रखेंगे टाइम के लिए, पांच आएगा, चार आएगा, पांच आएगा, u की वैल्यू कितनी है, छह आएगा। काट पीट करोगे कितना आएगा, टू वन सिक्स आएगा, माइनस एटी आएगा, वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन थर्टी सिक्स आ जाएगी। नाइन्थ माइनस फाइव करोगे तो हम क्या बोलेंगे, फोर्थ सेकंड की ही बात कर रहे हो, उसमें डिस्टेंस कितनी कवर करिए, नौ में से पांच आएगा, चार ही तो बचते हैं, क्या बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है चर्चा, कोई दिक्कत थोड़ी है, नहीं है दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आसान क्वेश्चन था। आइए जरा एग्जाम्पल नंबर सिक्स, क्या बोला गया है, if X Y Z be the distances described by a particle during the pth, qth, rth second respectively, prove that q minus r x, r minus p y, p minus q z equals to zero. चर्चाओं में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। सबसे पहले qth, pth, rth जो दिया हुआ है उसकी वैल्यूज पुट करते हैं। आओ जरा, अच्छा x के लिए बोला गया है u plus a by two twice of n की वैल्यू, मतलब p minus one की बात कर रहा है। Y का मतलब हो गया u plus a by two और q की बात कर रहा है टू क्यू माइनस वन हो गया, और z का मतलब हो गया u plus a by two twice of r की बात कर रहा है, r minus one की बात कर रहा है। एक दो तीन चार डालो, चार तो है ही नहीं, कहां से डालें, गजब बात करते हो सर, आओ नहीं करते, आओ ये लो खत्म, टाटा। आओ होता क्या है जी, हमने x distance जब कवर करी है तब हमारा टाइम था पीथ, जब y करी है क्यूथ, और जब z करी है तब आर्थ। क्लियर है चर्चा। अब देखो इस क्वेश्चन से आपको एक चीज दिख रही होगी कि q minus are कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगा, इसमें q बैठा है और इसमें r बैठा है, तो कहीं ना कहीं अगर हम y minus Z कर दें तो शायद काम बन जाए, बन जाएगा नहीं बनेगा, आगे का प्रोसेस है, पहले करेंगे। R minus P का बात करेंगे तो R यहां Z में है और P X में है, तो Z minus X की बात करेंगे। और तीसरा क्या है, P minus Q मतलब X minus Y, बराबर में जीरो है, मतलब वैल्यू शायद जीरो भी आ सकती है, या आएगी या नहीं आएगी देख लेंगे। अगर जीरो आ गई तो हमारा काम सही है, क्योंकि क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता जी। आओ जरा, अब अब आपका काम क्या है, सबसे पहला आपका काम है लिखना। क्या लिखोगे, y minus z लिखोगे, y minus z करोगे, y ये रहा z ये रहा, y minus z मतलब यू से कि सब्ट्रैक्ट करना है हमने। आप तो क्या बोल रहे हो, मैं ही बोल रहा हूं जो बोल रहा हूं, तीन में से दो करना है, है ना, है ना। लो हटाओ, अरे y क्यों नहीं हट रहा, Y minus z, खचक, y माइनस z करना है पहला, बिल्कुल तसल्ली से, u plus a by two twice of q minus one, one minus u, या माइनस का हो जाएगा, भी माइनस का हो जाएगा, माइनस ए बाई टू दो आर माइनस एक, हाँ या ना, कहीं दिक्कत थोड़ी है, इससे काम हो गया, ऊपर करो, एक करवा देते हैं, बाकी आप कर लोगे, मेरे को पता है। नहीं करोगे, क्यों नहीं करोगे? मम्मी देखो पीछे खड़ी है चप्पल लेके, आओ जरा, a by two twice of q minus one, अच्छा इसको थोड़ा और छोटा कर दे, कैसे करोगे छोटा? ऐसे करेंगे छोटा, ए बाई टू कॉमन लिया, टू क्यू माइनस वन, बेटा माइनस कॉमन लिया तो यहाँ माइनस अंदर जाएगा, कितना बचेगा? माइनस टू आर प्लस हो जाएगा माइनस माइनस, खचक खचक। आओ y माइनस जेड, जेड को क्या हो गया, ए बाई टू, अच्छा टू कॉमन आ गया दोनों में से, पीछे क्या आ जाएगा क्यू माइनस आर, खचक खचक, ऊपर चलो, y माइनस जेड, अगर मैं ए को अपॉन में भेज दूं तो काम बन जाएगा क्या, क्यू माइनस आर आ जाएगा। एक वैल्यू अगर आपकी सही आ गई तो दूसरी को आप डिफाइन अपने मुंह से कर दोगे। Q माइनस आर मतलब Q माइनस आर की वैल्यू क्या आएगी, y minus z upon a आ गई। तो आपने y माइनस जेड की वैल्यू a रखी है तो सर z माइनस एक्स की वैल्यू क्या था, b में आ जाए, और x माइनस वाई की वैल्यू क्या था, c में आ जाए। चेक करें q माइनस आर की वैल्यू हमारी क्या आ रही है, y minus z upon a। इस कहानी में हम क्या देखेंगे आगे, q माइनस आर क्या है, ऊपर जा रहे हो, q minus r y minus z upon a, देखो जरा y minus z upon a मतलब हम सही थे। अच्छा r माइनस पी की वैल्यू क्या है, z minus x upon a, p minus q की वैल्यू क्या है, x minus y upon a। Clear है? सिर्फ a में तो टर्म है, एक्सेलरेशन की बात कर रहे हैं। आओ जरा दिमाग लगा, लगाया करो थोड़ा सा, ऐसे मत क्या करो। आओ अच्छा अब हमारे को क्या चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए और ये चाहिए, और NEET में नंबर चाहिए। आओ जरा लगाओ जरा। अच्छा इसके साथ टर्म में क्या क्या है चेक करो, इसको नीचे करो ना बेटा। Q माइनस आर के साथ x है, Q माइनस आर की वैल्यू रखेंगे y minus z upon a into x plus r minus p के साथ y है, r माइनस पी के साथ y है, z minus x upon a y।
प्लस लिखा हमने x minus y upon a into z, बराबर में क्या है, जीरो है। वन अपॉन ए साफ साफ दिख रहा है, कॉमन आ रहा है, X Y minus z X plus z Y minus X Y plus X Z या Z X minus Y Z. बोल माइनस रहे हो, लिख प्लस रहे हो, गजब हो। अरे sorry sorry, I am so sorry. Y Z plus का माइनस का दिख रहा है, खचक, माइनस का खचक, माइनस का प्लस का खचक। वा-, जीरो अपॉन ए का मतलब क्या हो गया, बराबर जीरो, मतलब जीरो बराबर जीरो आ गया। प्रूव कर चुके हो, चार नंबर आ चुके हैं। क्वेश्चन का आंसर लगाइए और आगे निकलिए। बड़ी खुशी की बात है और बधाई का मौका है। आइए जरा इसने क्या किया देखे तो सही, आओ दोस्त की कॉपी में देखें क्या किया हुआ है। दोस्त की कॉपी में भी लगभग सही किया हुआ है, तो इसको भी नंबर मिल जाएंगे। आइए जरा अगला क्वेश्चन चेक करते हैं। एक particle start from <clears throat> particle start from its motion from rest, u की वैल्यू कितनी है, जीरो है, under the action of a constant force. चलो ठीक बात है। If, if the distance covered in first 10 second is S1 and that covered in the first 20 second is S2, then 2009 में है, इतना लल्लू सवाल है, मैं कह रहा हूं उल्टे हाथ से अगर आप लिखते हो तो उससे कर दोगे आप, ठीक है। आओ जरा क्या बोला गया है कि फर्स्ट 10 सेकंड्स की बात कर रहा है, उसमें डिस्टेंस S1 cover करी है, यू साफ साफ बोला गया है आपको जीरो है, क्लियर है। और अगले 20 सेकंड की बात कर रहा है, उसमें कितना है, डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा है, S2 cover कर रहा है। तो अगर S1 की बात करेंगे तो u plus U T plus half A T square की बात करेगा, ठीक है। आओ जरा S2 की बात करेंगे, U T plus half A T square की बात करेगा। इस वैल्यू को क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे। तो साफ साफ बोला गया ना, रेस्ट की बात कर रहा है। इतनी बार पेन चला दिया वो खराब ही हो गया। हाँ, रेस्ट पे स्टार्ट कर रहा है तो यू तो पूरा जीरो हो गया। अब टर्म S1 और S2 की रहेगी, ठीक है। ए चलो छोड़ो एक बार, लो ए छोड़ो एक बार, पहले 10 सेकंड की बात कर रहा है, मतलब S1 के लिए क्या लिखोगे, 100 लिखोगे, मतलब कितना बात करोगे, 50 ए की बात करोगे फर्स्ट के लिए। सेकंड में S2 में ए है और कितने सेकंड की बात कर रहा है बेटा, 20 सेकंड की बात कर रहा है, इसको लिखो 400, खचक खचक कितना आएगा बेटा 200, इसका आएगा 200 ए, मतलब 50 200 का 4 गुना है ना। तो हमने क्या बोला, कहाँ option, second number option is the correct option. मतलब S2 की वैल्यू कितनी है बेटा, देखो ना साफ साफ 200 ए आ रही है, और फर्स्ट की वैल्यू कितनी आ रही है, 50 ए आ रही है, 50 ए आ रही है ना। तो क्या बोलेंगे, 0 5 चौक लो ऐसे लिख दो, कहां दिक्कत आ रही है, चार गुना तो है इसका, इतनी इतनी तो मैथ आती है हमें। बी ऑप्शन क्या है, S two greater than, greater than क्या, इक्वल्स टू फोर एस वन। इसमें क्या किया है, फिफ्टी ए किया है और ट्वेंटी दो सौ ए किया है, और सेकंड ऑप्शन को टिक लगाया और जिंदगी बदल दी। क्लियर है। अभी चर्चा में दिक्कत आ सकती थी अगर यहां कुछ आपको इस, इस तरह ऑप्शन दे देता, अगर मान लो ऐसे देता तो शायद आप जल्दबाजी में डी लगा देते, पर ऐसा दुविधा और ऐसा दुस्साहस उसने हम, हमारे साथ किया नहीं, क्योंकि उसको पता दो हज़ार नौ में पेपर में बच्चों का सिलेक्शन होना चाहिए। आइए जरा अगला क्वेश्चन गिवन है, ये ऊपर का ही नहीं हुआ। हाँ, The distance traveled by a particle starting from rest and moving with an acceleration four by three meter per second square in the third second. मैं कह रहा हूं इससे आसान जिंदगी में कुछ है तो वो है खाना खाना। है क्या? अगर ये तुम नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। अच्छा, ए की वैल्यू गिवन है, इशारों इशारों में समझ गए ना मेरे इशारों इशारों में, वो गाना सुना तुमने? आओ सुनाते हैं तुम्हें। कितने के सेकंड बोल रहा है? थर्ड सेकंड। खचक खचक, टू बाई थ्री, सिक्स माइनस एक मतलब पांच दूनी टेन अपॉन थ्री। क्या सर, आधी अंग्रेजी आधी हिंदी, पहला ही ऑप्शन है। मानते हो? मानना तो पड़ेगा, क्योंकि फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ऊपर से नीट की तैयारी कर रहे हैं, ऊपर से पुलकित सर की वीडियो देख रहे हैं। आओ जरा, तो हमने क्या बोला, दस अपॉन तीन इज द फाइनल आंसर. इसने कार्रवाई क्या की है चेक करें, यू को जीरो लिया, चलो ठीक बात है। एस थर्ड की बात कर रहा है, एस पहले एस सेकंड से घटाया इसने। अच्छा, इसने ऐसे किया, distance travelled by in three second minus distance travelled in two second. चलो ठीक है, फर्स्ट सेकंड की बात करना चाह रहा है। और उसके बाद ए हमें गिवन है, खचक पचक करके कितना आया, दस बटा तीन आया। आपकी इच्छा है वैसे कीजिए, एक क्वेश्चन के पचास फॉर्मूले और पचास तरीके हो सकते हैं, आपकी इच्छा है वैसा कीजिए। हमारा, मेरे को लगता नहीं बच्चे अगर करेंगे अपने हाथ से तो एक लाइन में डिस खत्म कर देंगे, और दस सेकंड लगेंगे मेरे हिसाब से इसमें आपको, मेरे को शायद बीस सेकंड लगे, तो आप मेरे से शार्प हो ना, तो कहाँ दिक्कत आ रही है। आओ जरा, चलो आओ, आइए एग्जाम्पल नंबर नाइन क्या बोला गया है, दो हज़ार छह में पूछा गया है। पूछा है एक particle moves along straight line OX at a time t in seconds, the distance x in meter of the particle O is given by, ये गिवन है जी हमें। How long would the particle travel before coming to rest?
मतलब कितना ट्रैवल करेगा रेस्ट से पहले या how with time की वैल्यू बात करेंगे तो हम फाइंड कर सकते हैं, हमारे पास पोटेंशियल है इस चीज का। आओ जरा x बराबर में 40 प्लस बारह t minus t cube, d x upon d t velocity को रेस्ट की बात करेंगे तो काम बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, चर्चाएं ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे, काम करेंगे सटक करके और आंसर आएगा सटक करके। कितना आएगा, जीरो प्लस बारह माइनस थ्री टी स्क्वायर, ये आएगी आपकी v की बात। रेस्ट की बात करना चाह रहा है क्या वो, तो रेस्ट की बात करेगा तो वेलोसिटी को क्या कर दोगे, जीरो के बराबर रख दोगे। जीरो रखोगे तो बारह माइनस थ्री टी स्क्वायर, तो बारह माइनस का हो जाएगा, यहाँ आके माइनस का खचक खचक तीन फोर जाएगा, ये टी स्क्वायर आएगा और टी क्या आएगा, दो आएगा, प्लस माइनस का, पर टाइम जो होता है वो नेगेटिव नहीं होता। ठीक है, अब रेस्ट से स्टार्ट करने की बात कर रहा है, हमें डिस्टेंस पूछा है, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ds अपॉन dt करना पड़ेगा, क्योंकि हम पूछेंगे रेस्ट से दो सेकंड तक कितना चला था और कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की थी। हमारा जो वैल्यू आया है t का कितना आया है, दो सेकंड आया है, तो v इक्वल्स टू क्या होता है, ds अपॉन dt होता है। यहाँ आओ मेरे साथ, मेरे साथ मेरे लाल गोपाल आओ, v dt equals to क्या आएगा, ds आएगा। कहाँ से कहाँ तक के टाइम की बात की है, जीरो से दो सेकंड, जीरो से s तक की डिस्टेंस की बात करना चाहेंगे। थोड़ी सी दुविधा आपको शायद हो सकती है, इसको मैं थोड़ा सा इधर कर रहा हूँ, ये लीजिए। ठीक है, अब मैं v की वैल्यू हमें कितनी गिवन है बेटा, आ, v की वैल्यू हमें गिवन नहीं है, v की वैल्यू हमने निकाली है, वो आई है बारह माइनस थ्री टी स्क्वायर। आइए बारह माइनस थ्री टी स्क्वायर और किसके रिस्पेक्ट में है, dt के रिस्पेक्ट में, जीरो से लेकर दो तक। और ds की वैल्यू बेटा कितनी है, ds की वैल्यू s है, जो हमें निकालनी है, जो हमें निकालनी है। अरे हट जा भाई, हट गया हट गया, गुस्से से माना है ना, आज तो गुस्सा ही बड़ा चढ़ा है मेरे को, कोई बात नहीं, चाय पिलाएंगे। आओ बारह t minus three t cube upon three, limits रखेंगे बराबर में, इसके अलग रख दो जीरो से दो, इसके अलग रख दो जीरो से दो, लो upper limit minus lower limit, खचक खचक खचक। आओ अपर लिमिट बारह इंटू दो माइनस जीरो खत्म, खचक खचक, कितना आएगा दो का क्यूब माइनस जीरो खचक एस, बारह दूना ट्वेंटी फोर माइनस एट आठ, कितना आएगा बेटा सोलह आ रहा है क्या, 16, कभी इंग्लिश कभी इंग्लिश हिंदी, तो हम बोलते हैं इंग्लिश, क्या बोलते हैं? इंग्लिश। आओ हट गया डब्बा, अब लगाओ एस बराबर में 16 मीटर, 16 मीटर, ठीक है, स्टाइल है। आओ आओ, कितना आ रहा है? 16 मीटर। समझ आ गया, पहले रेस्ट पे किया, फिर हमारा टाइम 2 सेकंड आया, फिर 0 से 2 सेकंड के लिए कितना डिस्टेंस कवर किया है, कितना किया है? 16 मीटर। तरीके कोई भी हो सकता है, आंसर आना चाहिए, हमें आंसर से मतलब है और किसी से मतलब नहीं है जी। चलो लास्ट क्वेश्चन, बोला गया है a body starts from rest, what is the ratio of their distances travelled by the body during the fourth third second. इससे आसान क्वेश्चन कोई है क्या? है ना, 2 प्लस 2 क्वेश्चन ही तो है अपने आप में। अच्छा आओ, अच्छा क्या बोला है, रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, यू को हटाओ, रेशियो ऑफ द डिस्टेंसेस। अच्छा ऐसे करो ना, सीधा रेशियो पूछा है, अपॉन अपॉन कर दो, अपॉन अपॉन खेलो, काम बन जाएगा। चलो खेलते हैं। चलो पहला पूछा है एस फोर्थ, नीचे क्या लिया है एस थ्री, लो हटाओ लगाओ, यू जीरो है, पहले एस फोर के लिए पूछेंगे A by two, A by two बोला, कुछ ऐसे गलत नहीं बोला, माइनस वन, ए बाई टू कितना है थर्ड माइनस वन, खचक खचक किया, S four upon S three, eight minus one seven, six minus one five, option दिख रहा है, ये दिख रहा, seven upon five is the first option, और हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट है। कितना आ रहा है इसका, seven A by two, five A by two. अरे घूम फिर के वहीं तो आगे, क्या हम तो ऐसे करेंगे। मैं देखो इसको हटा दो, इस स्टेप को हटा दो, ये तो आप लिखोगे भी नहीं मेरे को पता है। ये स्टेप करोगे एक स्टेप में आंसर आएगा, 20 सेकंड नहीं लगेंगे, 15 सेकंड में आंसर आ जाएगा, और बड़ा खुश होगे कि और हमें बोलोगे पुलकित सर ने ये करवाया था और हमारा काम बन गया। ठीक है, 1993 में आए। क्वेश्चन पुराना होने से मतलब नहीं है, क्वेश्चन का पैटर्न कैसे है वो इंपॉर्टेंस रखता है। शायद आपको लग रहा है पुराना क्वेश्चन है, पर क्वेश्चन कैसे भी किसी भी तरीके से आपके पास पहुंच सकता है पेपर के अंदर। ठीक है, उसको सॉल्व करना हमारी जिम्मेदारी है। क्या है? जिम्मेदारी है। आओ जिम्मेदारी को निभाते हैं। फर्स्ट है की पॉइंट्स, चांद और सितारे। आओ जरा मेरे साथ कुछ बात करें आपसे।
दुख दर्द बांटे हैं आपके। आओ जरा second, v equals to U plus A T, third S बराबर में U T plus half A T square. आपकी इच्छा है उस सीक्वेंस से लिख लीजिए, बशर्ते आपको याद रहनी चाहिए। एस एंथ बराबर में u plus A by two twice of N minus one. लो भाई, ये चार की बात की थी, चारों की चर्चा करी थी, न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल करे थे। वीडियो लंबा है तो वीडियो को देखना जरूर, छोड़ना नहीं है। इसमें से आपको एक या आधा क्वेश्चन, मतलब कहने का मतलब इस पैटर्न का आपको क्वेश्चन मिल जाएगा पेपर में। ये हम पूरे कॉन्फिडेंस के साथ और पूरे विश्वास के साथ आपको बता रहे हैं। इन क्वेश्चनों को अगर आप उतारना चाह रहे हैं तो उतार भी सकते हैं साथ साथ में, और सॉल्व करते हैं तो बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा है। और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो वीडियो को बैक करो और वीडियो को वापस स्टार्ट करके देखो, काम बनना स्टार्ट हो जाएगा। ये हमारी जिम्मेदारी है कि आप इस चीज़ को समझ पाएँ, और उम्मीद करते हैं कि आपको लेक्चर समझ आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच।